नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोद और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप MS Word 2019 में इंसर्ट टैब में सिंबल आप्शन के अंतरगत इक्वेशन आप्शन का उप्योग कैसे करते हैं यदि आप MS Word में काम कर रहे हैं और काम करते समय आपको कुछ mathematical equation की ज़रूरत आपको अपने document में पढ़ रही है तो इस तरह के equation आप अपने keyboard से insert नहीं कर सकते इसके लिए आपको equation को कहीं से copy करना पड़ेगा और अपने MS Word के document में उसे paste करना पड़ेगा लेकिन MS Word हमें यह feature देता है कि आप किसी भी तरह का कोई भी equation खुद से create कर सकते हैं इसके लिए आपको अपने MS Word में insert टैप के equation option का उप्योग करना होगा दोस्तों अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को like करें और अपने सभी दोस्तों में इसे share करें किसी भी topics से related अगर आपका कोई question है तो उसे comment करें और यदि हमारी नई वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे तो इसके लिए हमारे YouTube चैनल को subscribe करें और उसके बगल में जो आपको bell icon दिखाई दे रहा है उसे press करें तागी नई वीडियो की notification आप तक तमया पर पहुंचती रहे Excel InfoTech के द्वारा बनाई गई अन्य सभी वीडियो जैसे की MS Office, Corridor, Photoshop, Teleprime, इत्यादी की playlist के link आपको इस वीडियो के नीचे description में मिल जाएगी equation का use करने के लिए आपको जाना है MS Word के insert tab के अंदर और यहाँ पर आप देखेंगे symbol block के अंदर आपको दिखाई देगा equation का option इसके लावा नीचे की तरफ अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा more equation from office.com यहाँ पर भी आपको काफी सारे equations के format दिखाई देंगे जिसमें से आप कोई भी equation का यहाँ पर insert करके उसको use कर सकते हैं मैं आपको एक equation use करके दिखाता हूँ कि इस equation का किस तरीके से use किया जाता है तो इसके लिए हम कोई भी एक format यहाँ से select कर लेते हैं मालीजे हमने इस वाले format को यहाँ पर click किया इस format को click करने के बाद आप आप देखेंगे यहाँ पर हमारे सामने यह equation insert हो गया इसके बाद अगर आपको इसमें editing करनी है तो simply आप click करके इसमें जो भी आप edit करना चाहें वो easily आप इसमें edit कर सकते हैं इसके लाब आप देखेंगे यहाँ पर हमारे सामने काफी सारे symbols हैं जिन symbol का आप यहाँ पर अपने equation में use कर सकते हैं जिसमें से हम कोई भी format पर click कर लेते हैं अब जैसे हमने इस format पर click किया तो आप देखेंगे आपारे सामने यहाँ पर दो boxes नजर आ रहे हैं इन दोनों boxes में आप अपने हिसाब से जो भी value डालना चाहें वो डाल सकते हैं से माल लीजे हमने first box पर click किया और यहाँ पर हमने डाल दिया 2 और second box पर click करने के बाद यहाँ पर हमने डाल दिया 5 तो इस तरीके से आप अपने fractions का use कर सकते हैं इसके अलावा अगर आप यहाँ पर script का use करना चाहें तो यहाँ से आप script का भी use कर सकते हैं जैसे कि हम माली जे इस वाले script को select करते हैं और यहाँ पर पहले वाले box में माली जे हमने type कर दिया 12 और उसके square में हम यहाँ पर type कर देते हैं 3 तो इस तरीके से भी आप इसका भी use कर सकते हैं इसके अलाबा अगर आप यह चाहते हैं कि आपका यह जो format तयार हुआ है यह permanently आपके MS Word में save हो जाए और जब भी आप इसका use करना चाहें तो one click से आप इसे insert कर सकें तो वो भी आप इसने कर सकते हैं तो उसके लिए आपको इस पूरे matter को select करना होगा select करने के बाद आपको वापस से insert टैप पर click करना है वापस से equations पर जाना है सबसे नीचे आपको दिखाए देगा save selection to equation gallery इस पर आपको click करना है और यहाँ पर आप अपने equation का कोई भी नाम type कर सकते हैं जैसे माल लिजे हम यहाँ पर type कर देते हैं Excel Excel लिखने के बाद हम यहाँ पर इसे कर देते हैं OK OK करने के बाद इस पूरे matter को हम यहाँ से control लेकर करके delete कर देते हैं अब यह same equation अगर मुझे insert करना है तो मैं वापस से जाऊँगा equation वाले option पर equation वाले option पर जाने के बाद यहाँ पर सबसे नीचे आऊँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारा Excel के नाम से वो format यहाँ पर represent हो रहा है इस पर जैसे हम यहाँ पर click करेंगे तो वो format हमारे सामने यहाँ पर add हो जाएगा और उसके बाद आप इसमें editing करके उसका use कर सकते हैं तो इस तरीके से आप अपने equation का यहाँ पर use कर सकते हैं इसके अलावा equation पर जैसे आप click करेंगे तो नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने एक option आएगा ink equation का यह बहुत ही बहतरीन option है इस पर जैसे हम click करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर writing का एक sketch represent हो जाएगा और इस sketch से हम जिस भी symbol को create करेंगे वो symbol हमारे सामने यहाँ पर insert हो जाएगा तो माली जा हम यहाँ पर एक symbol को scratch करके देखते हैं तो जैसे हम यहाँ पर कोई भी symbol sketch करेंगे तो आप देखेंगे वो symbol हमें यहाँ पर दिखाई देगा और उस symbol को अगर आप insert करना चाहते हैं तो जैसे यहाँ insert button पर आप click करेंगे तो वो symbol आपका यहाँ पर insert हो जाएगा और उसमें कोई भी value आप type करना चाहें तो easily आप यहाँ पर type कर सकते हैं इसी तरीके से अगर आप और भी कोई symbol यहाँ पर बनाना चाहें तो वापस से insert tab में आ करके आप यहाँ से ink equation को select कीजिए और select करने के बाद यहाँ से जो भी symbols आप तयार करना चाहते हैं जैसे मालीजी हमने यहाँ पर use किया multiply तो multiply जैसे हम use करेंगे तो देखेंगे वीडियो पसंद आया हूँ तो चैनल को like कमें शेयर जरूर कीजेगा धन्यवाद